हेलो फ्रेंड्स तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को दो ऐसे जुगार बताने जा रही हूं जो बड़े ही काम की है तो इस तरह की पुराने पिलो कवर हम सब के पास जरूर होते हैं तो आज इस पुराने पिलो कवर को एजे और्गिनाइजर की तरह यूज करके मैं दिखाऊंगी तो इसकी लिए क्या करना इस तरह का पिलो कवर ले लेना है कि तह अब यहां पर हमें क्या करना है कि हम बैजशीट भी ले सकते हैं या फैर शाड़ी यह कंबल भी ले सकते हैं इसमें रखने के लिए तो मैं यह सिर्फ एक बैज़। रख cachet नहीं अब जो इसका ये पिलो कवर है ये भी इसके अंदर रख दीजिए इस तरह से और भी एक-दो बेट सी टाप इसके अंदर रख सकते हैं अब देखी से हाथ से थोड़ा सा एकवल कर दीजिए इसके बाद इसे पलट लेना है तो पलटने के बाद ये देखी ये जो इसका उपर में था इसे भी आप पीछे की साइड अप पलट देंगे तो अगर मेरा याइडिया आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में भी बताईएगा तो मेरा नेक्स्ट आइडिया ये है कि घर में किसी भी कॉर्णर को अगर हम सजाते हैं और उसके उपर अगर आपको कुशन रखना है लेकिन आपके पास अगर कुशन नहीं है और आप तुरंट में कुशन बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आप क्या कीजिए आपके पास इस तरह का कोई भी कैरी बैग ले लीजे अब कोई भी चादर को फोल्ड कर लीजे देखिए बिल्कुल एक्वल होना चाहिए यह यानि कि चोड़ाई बिल्कुल बराबर होनी चाहिए और इसके अंदर डाल दीजे तो चादर रखने के बाद इसको ऐसे फोल्ड कर लीजे अब हमारे घर में बहुत सारे ब्लाउज पीस पड़े रहते हैं बहुत सारे ब्लाउज का हम लोग ब्लाउज नहीं बनवाते हैं जो ऐसी रखे रहते हैं उस ब्लाउज पीस को ले लीजे अब देखिए ब्लाउच पीस फैलाने के बाद आपको इस तरह से फोल्ड करना है थोड़ा सा आप सैफ्टी पीन भी ले लीजे तो मेरा यहाँ पर सिल्क का ब्लाउच पीस है इसलिए यहाँ पर एक सैफ्टी पीन लगाने की जरूरत है लेकिन अगर कॉटन होगा तो यहाँ पर लगाने की जरूरत नहीं है तो अब देखिए आपको दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड करना है तो देखिए फोल्ड करके एक ट्राइंगल सा बना लीजिए जो देखने में सुन्दर लगेगा सेम इधर भी वैसी करना है आपको तो इस तरह से सेट करके यहां पर एक सैफटी पीन लगा लीजेए तो मेरा ये आइडिया भी अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा और मेरे चैनल पे नए हैं पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कीजेगा तो देखी कितना जल्दी कितना आराम शे कुशन भी बन गया और उसका कवर भी बन गया तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए आइडिया के साथ तब तक के लिए बबाए